कैथल में आज प्रताप गर्स थे प्रताप कल्यान भूमी में विद्यूत शवदा सयंत स्थापिट किया गया जिसको है फिर हर्याना के चेयर्मेन के लाश भक्तव कैथल के विधायक लीला राम ने जनता को समर्पित किया पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि विद्यूत शवदा ग्रया में बिना किसी लकडी के मनुष्य के पात्य शरीर को कुछ ही मिंटों में अगनी के सुपुत्र कर दिया जाएगा जिसका सबसे बड़ा फायदा पर्यवन को होगा क्योंकि एक मनुष्य के संसकार मे काफी लकडियां लग जाती हैं लकडियां पेड़ों से मिलती हैं इसलिए पेड़ पौदे भी बचेंगा प्रोदूशन भी नहीं होगा कुरोना काल में जब म्रत्य उदर काफी बढ़ रही थी तब इसकी आविश्यक्ता पड़ी लकडियों की कमी हो गई थी दूसरा युद्शवदा ग्रे बनाने की ग्रांटी है पहला बनकर त्यार हो चुका है और जंदा को समर्पित किया जा रहा है तूसरा भी जल त्यार हो जाएगा आज यहां कैथल के पडला रोड समसान में प्रताब भूमी में सब दहा यंतर स्थाबित किया गया है और उसको कलास भगत जी चेर्मैन हैफ़ड और हम दोनों यहां पर समाज के दुवारा बलाए गए थे आदनिया कलास भगत जी ने उनके बटन दबा करके उसको मसीन को चलाने का काम किया गया और मैं इसके लिए आदनिया सीवसंकर पहवा जी किरिशन नारंग जी उनकी संस्थागा सब का धन्यवाद करना चाहूंगा कि उन्होंने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है इससे जहां पर लकडियों की बच्चत होगी लकडी की जगह पर प्रयावरन में बहुत सुधार होगा वनों को कम कटा जाएगा यह के कैथल सहर के लिए एक तोफे के रूप में कहूंगा मैं आज इस संस्था ने दिया है और आजनिया मुख्यमंत्री जी से इन्होंने सिला क्योंकि यह तो निश्चित है जिसने जनम लिया उसने जाना भी निश्चित है और इससे परियावरन में बहुत ज्यादा सुधार होगा यह बहुत बड़ा दूर गामी कदम है आज परताप कल्यान भूमी के अंदर इलेक्रिक शिव्ग्रेग का जो काम किया गया उससे पूरे समाज के कहने के ऊपर कैथल शेर को दो दी जिसकी आज एक का उद्गाटन जो है वो आज समर्पित शेर को आज किया गया और यहां के परदान हमारे क्रिशन नारंग जी पावा जी जिनोंने सारी संसार ने पूरे मिलके आपने अंदर आके देखा होगा कि पूरे प सारी जो है इलेक्ट्रिक मैशीन भी जो है आज जो है वो पूरे शेर को समर्पित की गई जिससे प्रेवें का जो है उसमें फाइदा मिलेगा लोगों को जैसे करोना हुआ था करोना के अंदर यह सबसे भारी जरूरत उस टाइम मैसूस की गई कि जिस टम लकड की कमी की री तरना फिरना वियना उख है इसमें मैं दास भी देख डा पर जातो मैनूं फिर लिफ मेला है टाइ तैनम ही ने इस्तेमाल कर लोगोडवी ओके मोड़वी ओके जित उसीवी के इस तरह ती बिमारी तो परिशान हो ते बेशा बेश जीज़िक हो किस तनू इस्तेमाल करो सिर्फ टाई तिलमी ने एक सो पच्ची बीमारियां तक ने इलाज कर सकते हैं फीर लीफ हमेशना जाद रखो बस कुछ दिना तो मैंनों बालां दी बड़ी समस्या सी मेरे बाल चड़ने शुरू होगे सी मैंनों मेरे दोस्त ने ओयल फीर रिलीफ वाले दस्या मैं यह तेल तेनकमी ने लाना अपने शिर्टे अपलाई कीता है यह बिल्कुल आयुर्वेदिक तेल है यह दा कोई साइड इफ शर्म फिल्म